हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आरआरबी की तरफ से जितने भी gk, gs और जनरल अवेयरनेस के अभी तक क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चनों को हम कंप्लीट करेंगे। दोस्तों, आरआरबी 2017 से लेकर अभी 2019 तक जितने भी Paper कराए हैं, जैसे एलपी का Paper हुआ जो 2018 में हुआ था, ग्रुप डी का Paper और आरआरबी जेई का जो Paper हुआ था, इसके साथ साथ जो Ntpc का जो Paper कराया गया था उससे संबंधित जितने भी क्वेश्चन जैसे gk, gs और जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन कराए गए हैं, उन सभी क्वेश्चनों को हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो Relway Ntpc मुख्य परीक्षा जो 17/1/2017 को जो पूछे गए प्रश्न हैं उसको कंप्लीट करते हैं। तो आज आपका फर्स्ट क्वेश्चन है कि ऑप्टिकल फाइबर किसके सिद्धांत पर काम करता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर ऑप्टिकल फाइबर वर्क करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा देश पहला कार्बन निगेटिव देश बना था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा भूटान। तो भूटान पहला कार्बन निगेटिव देश बना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ष 2004 में नासा ने किस ग्रह का अध्ययन करने के लिए मैसेंजर अंतरिक्ष यान प्रक्षेपित किया था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बुध। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने किया था। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा कि प्रोटॉन की जो खोज है गोल्डस्टीनर ने किया था, इसको याद रखिएगा गोल्डस्टीनर। इसके साथ आप याद रखिएगा कि न्यूट्रॉन की जो खोज है चैडविक ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का मल्टी एप्लीकेशन सोलर टेलीस्कोप कौन से सौर वेधशाला में परिचालित किया गया था? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा उदयपुर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायुमंडल की कौन सी परत रेडियो संचार को संभव बनाती है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आयन मंडल। वायुमंडल के जो आयन मंडल है रेडियो संचार को संभव बनाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का पर्यावरण अधिनियम किस वर्ष अधिनियमित किया गया था? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा 1986। तो भारत का जो पर्यावरण अधिनियम है 1986 में अधिनियमित किया गया था। तो दोस्तों इसमें हम टोटल जितने भी 2017 में Ntpc में पूछे गए प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को कंप्लीट करेंगे।
बिजली के उपकरण की वोल्टेज में अचानक होने वाला चढ़ावों से बचाने हेतु कौन सा उपकरण बनाया गया है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सर्ज प्रोटेक्टर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर के संदर्भ में जी यू आई किसका संक्षिप्त रूप है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ग्राफिकल यूजर इंटरफेरेंस। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों सत्रह एक दो हज़ार सत्रह को सभी पूछे गए प्रश्न हैं। इसका फर्स्ट क्वेश्चन आपका है कि अंतरिक्ष विज्ञान में किस विषय को शामिल नहीं किया गया किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मानव संस्कृति। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पादप और सूक्ष्म जीव किसकी गुणवत्ता सुधारने में सहायक करते हैं? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कि वायु जिसमें हम सांस लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जर्मेनियम का प्रयोग सामान्यतः किसमें किया जाता है? तो जर्मेनियम का प्रयोग अर्धचालक में किया जाता है। इसके साथ आप याद रखिएगा जो सिलिकॉन होता है, सिलिकॉन का भी प्रयोग अर्धचालक में किया जाता है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड किसका एक उदाहरण है? तो एम एस वर्ड जो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्लोरा और फौना किससे से संबंधित है? तो फ्लोरा और फौना जो है पौधे और जंतुओं से संबंधित है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने सितंबर 2016 में किसको मलेरिया मुक्त देश घोषित किया था? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा श्रीलंका। श्रीलंका देश को विश्व स्वास्थ्य संगठन ने सितंबर 2016 में मलेरिया मुक्त देश घोषित किया था। इस प्रश्न को याद रखिएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वायु में ध्वनि की गति की तुलना में अधिक तेजी से गति करने वाली वस्तु किस रूप में काम करती है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सुपरसोनिक। चलिए नेक्स्ट को चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, जो ये भी Relway Ntpc मुख्य परीक्षा सत्रह एक दो हज़ार सत्रह में पूछे गए प्रश्न है। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कैडवर को क्या कहा जाता है? तो शरीर की रचना विज्ञान के लिए इस्तेमाल होने वाले मृत शरीर जो होता है उसको कैडवर कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज कीबोर्ड में वर्तमान टास्क को रोकने के लिए किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ई एस सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर के संदर्भ में एपलेट है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा एक जावा एप्लीकेशन है। तो कंप्यूटर के संदर्भ में जो एपलेट होता है वह एक जावा एप्लीकेशन होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के पहले ऑटो जैव सीएनजी संयंत्र का उद्घाटन अगस्त 2016 में पुणे में किन केंद्रीय मंत्री द्वारा किया गया था? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नितिन गडकरी और मनोहर पर्रिकर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी पदार्थ में मुक्त किसी की उपस्थिति उसे विद्युत का सुचालक बनाती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉन। दोस्तों कोई भी पदार्थ होता है उसमें जितने भी अधिक से अधिक फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं वो उसको सुचालक बनाता है। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा जो ओम का नियम होता है, ओम का नियम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये आरआरबी में एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि वी अपान आई जो होता है कांस्टेंट होता है, जो आर के बराबर होता है। तो ये ओम का नियम होता है, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा 2016 में किसान सशक्तिकरण के लिए प्रारंभ किया गया एक नया कार्यक्रम है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बायोटेक किसान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व पर्यावरण दिवस 2016 का नारा था। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा गो वाइल्ड फॉर लाइफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिबिंब की ऊंचाई की वस्तु की ऊंचाई से अनुपात को क्या कहा जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा रेखीय आवर्धन। दोस्तों रेखीय आवर्धन को यम से डिनोट करते हैं। तो यम इक्वल टू जो होता है एच डैश जो होता है वस्तु की प्रतिबिंब की ऊंचाई होता है और वस्तु की ऊंचाई को एच से डिनोट करते हैं। तो इसके रेशियो को रेखीय आवर्धन कहते हैं। जो जो प्रतिबिंब की दूरी होती है और वस्तु की दूरी इस अनुपात के बराबर होता है, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी स्थान पर खड़े भूकंप आने की संभावना की भविष्यवाणी करने के लिए भूकंप विज्ञान किसको सुधार नहीं बनाते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ग्रहों की स्थिति। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाइथन, पाइथन क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। तो पाइथन जो है एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फिजियोलॉजी या चिकित्सा के लिए 2016 का नोबेल पुरस्कार किसको दिया गया है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा योशिनोरी ओसुमी को। तो चलिए जो दोस्तों आप 17 तारीख में जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो कंप्लीट होता है। अब हम देखते हैं 18/1/2017 में जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उसको कंप्लीट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा फुल वॉच करके जाइएगा जिससे आपके एग्ज़ाम अच्छे से हो। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन इसका है कि हबल का नियम किससे संबंधित है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा खगोलिकी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अप्रैल 2016 में राष्ट्रीय हरित अधिकरण ने किसको बचाने के लिए अरुणाचल प्रदेश में प्रस्तावित जल विद्युत परियोजना के लिए दी गई पर्यावरण मंजूरी को निलंबित कर दिया है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा काली गर्दन वाले सारस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड के टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में काम करते समय माउस को कितनी बार क्लिक किया जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका माउस को करने पर यह डिफ़ॉल्ट रूप से पूरे प्रोग्राम का चयन करता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ट्रिपल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विशेषज्ञों के अनुसार हाल ही में उत्तराखंड के जंगलों में लानी प्रचंड आग के कारण किसका निर्माण हुआ है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ब्लैक कार्बन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी की सतह पर पलायन वेग लगभग है। तो पृथ्वी के जो सतह पर है उसका जो पलायन वेग होता है ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है, इसको आप याद रखिएगा। दोस्तों पलायन वेग का मतलब होता है यदि किसी वस्तु को ग्यारह दशमलव ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकेंड की स्पीड से यदि फेंका जाता है तो वह वस्तु पृथ्वी के बाहर चला जाएगा और दोबारा पृथ्वी पर नहीं आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गायरोस्कोप के सिद्धांत का प्रयोग किसमें नहीं किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा इंकजेट प्रिंटर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक बुनियादी कंप्यूटर सिस्टम की पेरिफेरल डिवाइसों में यह शामिल नहीं होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सीपीयू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूर्ण सूर्य ग्रहण तब होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सीधी रेखा में होता है तो पूर्ण सूर्य ग्रहण लगता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव हाइपोथैलेमस ग्रंथि होती है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मस्तिष्क में उपस्थित होता है। तो मानव हाइपोथैलेमस जो ग्रंथि होता है मस्तिष्क में उपस्थित होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेल वायर है, तो रेल वायर जो है Relway ब्रॉडबैंड सेवा है। इस प्रश्न को सभी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन के समतुल्य प्रतिद्रव्य कणों को कहा जाता है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा पॉजिट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन के जो समतुल्य प्रतिद्रव्य कण होते हैं उसे पॉजिट्रॉन कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में बदलने वाले प्रोग्राम को क्या कहा जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कंपाइलर। दोस्तों इन सभी प्रश्नों का आप याद रखिएगा जो आपके आने वाले ग्रुप डी Ntpc exam के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा।
तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय भूभौतिकी अनुसंधान संस्था कहाँ स्थित है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हैदराबाद। तो हैदराबाद में राष्ट्रीय भूभौतिकी अनुसंधान संस्था स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसके द्वारा रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बैटरी। बैटरी जो होता है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में चेंज करता है, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा जीव पानी में आणविक ऑक्सीजन रिलीज करता है? तो फाइटोप्लैंक्टन होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मछली के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? जो मछली का हृदय होता है उसमें दो कक्ष होते हैं, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डीजल इंजन कारखाना कहाँ स्थित है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वाराणसी, जो यूपी में पड़ता है, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गी, गीले कचरे को खाद में परिवर्तित करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कंपोस्टिंग। तो गीले कचरे को खाद में परिवर्तित करने की जो प्रक्रिया है उसे कंपोस्टिंग कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है यूनिकोड प्रदान करता है। तो जो यूनिकोड होता है प्रत्येक लैंग्वेज के सभी कैरेक्टर के लिए विशिष्ट कोड प्रदान करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें जितने भी प्रश्न है Relway में पूछे गए प्रश्न है। रेड डेटा बुक जो होता है जिसे लाल सूची भी कहा जाता है, क्या है? तो रेड डेटा जो बुक है क्या है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कि जानवरों, पौधों आदि के दुर्लभ और लुप्त प्राय प्रजातियों का ब्यौरेवाज दस्तावेज है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन से जल प्रदूषक मिनीमाता रोग के लिए कारक होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मिथाइल मरकरी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोहे पर जो जंग लगता है कि इसका एक सामान्य उदाहरण है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा रासायनिक परिवर्तन। रासायनिक परिवर्तन के कारण जंग, लोहे पर जंग लगता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कृत्रिम परिवेश निषेचन तकनीकी की खोज के लिए 2010 में किस शरीर क्रिया विज्ञान को नोबेल पुरस्कार सम्मानित किया गया है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा रॉबर्ट एडवर्ड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्यावरण के लिए जागरूक, सॉरी दोस्तों, पर्यावरण के लिए जागरूकता और कार्यान्वयन को प्रोत्साहित के लिए सिंगापुर में प्रतिवर्ष चलाए जाने वाला राष्ट्रव्यापी अभियान है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा इको डिक्शन डे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन अमाशय रस के एक घटक के रूप में पेट से स्रावित नहीं होता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सल्फ्यूरिक एसिड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव शरीर में त्वचा की सबसे ऊपरी खुली परत को क्या कहा जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बाह्य त्वचा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव रक्त की पीएच अनुमानित मान क्या है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सात दशमलव चार, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये एनटीपीसी के अभी जो एग्जाम चल रहा है उसमें भी कई बार ये रिपीटेड हो चुके हैं क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंटीग्रेटिंग सर्किट कंप्यूटर के किस पीढ़ी से संबंधित है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा तीसरी पीढ़ी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह सौ नवासी में वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किसने किया था? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा टिम बर्नर्स ली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जून 2015 में ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में योगदान के संदर्भ में भारत का विश्व स्तर पर क्या स्थान है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चौथा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोसीजर ओरिएंटेड लैंग्वेज प्रोग्राम को मशीन लैंग्वेज प्रोग्राम में बदलने के लिए कंप्यूटर द्वारा किसका प्रयोग किया जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कंपाइलर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि U N F triple C किस नाम का संक्षिप्त रूप है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा United Nation Framework Convention on Climate Change. तो इसका फुल फॉर्म होता है दोस्तों, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डेटा प्रोसेसिंग के संदर्भ में संकेताक्षर सैप किसका संक्षिप्त रूप है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सिस्टम एप्लीकेशन प्रोडक्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा कि Relway एनटीपीसी मुख्य परीक्षा उन्नीस एक दो हज़ार सत्रह में जो पूछे गए प्रश्न है दोस्तों ये, इस प्रश्न का राइट आंसर टेलेक्स, टेलेक्स किसका संक्षिप्त रूप है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा टेलीप्रिंटिंग एक्स एक्सचेंज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हेनरी बुकलर, सॉरी दोस्तों, हेनरी जो बैकुरल किसकी खोज से संबंधित थे? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा रेडियोधर्मिता। तो रेडियो धर्मिता इसकी खोज हेनरी बैकुरल ने किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डॉक्टर ध्रुवज्योति घोष किससे संबंधित है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पारिस्थितिकी से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक पेड़ की शाखा पर बैठे एक बंदर का अचानक जमीन की ओर नीचे गिरना किसका एक उदाहरण है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऊर्जा संरक्षण का नियम है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1940 के दशक में कुछ महानतम वैज्ञानिक यूरेनियम को परिष्कृत करने और परमाणु बम के निर्माण के लिए एकत्र हुए, उनके काम को क्या कहा जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मैनहट्टन प्रोजेक्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लाज्मा जो कि रक्त का एक घटक है वह है द्रव। तो प्लाज्मा क्या है दोस्तों? प्लाज्मा द्रव है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राइनोस्कोप किसकी जांच करने का उपकरण है? जो राइनोस्कोप है वो किसकी जांच का एक उपकरण है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नाक। तो नाक की जांच करने के लिए राइनोस्कोप यूज किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लिनक्स किसका एक उदाहरण है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑपरेटिंग सिस्टम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा एसिड सिरके का प्राथमिक घटक है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एसिटिक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय वन्य जीव संस्थान स्थित है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा देहरादून। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है रीडू के लिए मानक विंडो कीबोर्ड शॉर्टकट कुंजी संयोग संयोजन है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा control plus shift plus Z. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व पर्यावरण दिवस 2016 की थीम थी। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वन्य जीवों के अवैध व्यापार के लिए पूर्ण असहिष्णुता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में कपास की फसल मुख्य रूप से किसमें उगाई जाती है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा काली मिट्टी। जो काली मिट्टी में भारत की जो कपास की फसल उगाई जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए आप उन्नीस एक दो हज़ार सत्रह में पूछे गए सभी प्रश्न कंप्लीट करते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूचना प्रौद्योगिकी के संदर्भ में नई उपयोगी जानकारी प्राप्त करने के लिए पहले से मौजूद बड़े डेटाबेस की जांच की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा माइनिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टिंडल प्रभाव प्रकाश के किससे संबंधित है? तो जो टिंडल प्रभाव है वो प्रकिरण से संबंधित है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी विद्युत सर्किट के दो बिंदुओं के मध्य एक इकाई आवेश के स्थान में वह कार्य कहलाता है, विभवांतर कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिस रासायनिक अभिक्रिया में ऊष्मा निकलती है उसे कौन सी अभिक्रिया कहा जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऊष्माक्षेपी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भोजन नली की दीवारों के संकुचन और प्रसरण को क्या कहा जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा क्रमाकुंचन गति।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश ऊर्जा से पानी के अणु के विखंडन की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा प्रकाश अपघटन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिलिकॉन आमतौर पर प्रयुक्त होने वाला है। तो सिलिकॉन जो होता है अर्धचालक में प्रयोग किया जाता है और इसके साथ आप याद रखिएगा कि जो जर्मेनियम होता है उसको भी अर्धचालक में प्रयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र का सबसे सही विवरण है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सतत विकास के अध्ययन स्थल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर में वर्कबुक आमतौर पर किससे संबंधित है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एम एस एक्सेल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई व्यक्ति कंप्यूटर साक्षर कहलाता है यदि वह सक्षम हो केवल आवश्यक एप्लीकेशन को संचालन करने में, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड के टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को संपादित करते समय कॉपी और पोस्ट करने के लिए क्रमशः कौन सी संयोजन कुंजियाँ प्रयुक्त की जाती है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा कंट्रोल सी प्रयोग करें या कंट्रोल we. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओजोन के अणु में सं सॉरी दोस्तों कि ओजोन के अणु में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा तीन। ओजोन का जो रासायनिक सूत्र होता है तो ओ थ्री होता है। तो ओजोन के अणु में तीन ऑक्सीजन परमाणु होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समुद्री जीव को स्वास्थ्य का निर्धारण करने हेतु किसे मापा जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा घुलनशील ऑक्सीजन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस गैस को स्ट्रेंजर गैस के रूप में भी जाना जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा जीनान। जीनान को स्ट्रेंजर गैस के रूप में भी जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव द्वारा प्रेरित जलवायु परिवर्तन के कारण नष्ट होने वाली पहली स्तनपायी प्रजाति कौन सी है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ब्रैम्बल के मोलो मेलोमीज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शाह परमाणु भौतिक संस्था कहाँ स्थित है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा पश्चिमी बंगाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाथी, भालू और गेंडे किसके उदाहरण है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा स्तनपायी। तो हाथी और भालू और गेंडे जो है स्तनपायी हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रासायनिक हथियारों को निषेध करने वाले संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा नीदरलैंड।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक टेराबाइट में कितने गीगाबाइट होते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एक हज़ार चौबीस। तो एक टेराबाइट में कितने गीगाबाइट होते हैं? तो एक हज़ार चौबीस। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर के क्षेत्र में बीट से क्या तात्पर्य है? तो कंप्यूटर के क्षेत्र में जो बीट होता है उसको बाइनरी डिजिट कहते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाता है। दोस्तों यहाँ पे आपके एनटीपीसी में जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं 2017 में वो यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। आपका नेक्स्ट नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें ग्रुप डी जो 2018 में ग्रुप डी और दो एल पी का जो Paper हुआ है उसमें जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को कंप्लीट करेंगे। दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्त।